नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कुछ कारणवश हम फ़र्स्ट Shift का Analysis नहीं कर पाए हैं 10 मार्च का, तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड Shift का दोनों का यहाँ पर Analysis करके बताएंगे किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं। टोटल 75 प्रश्न आपको यहाँ पर बताया जाएगा, जिसमें कुछ प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और वहाँ पर आपको टॉपिक वाइज भी बताया जाएगा किस किस टॉपिक से आज प्रश्न पूछे गए हैं। तो यहाँ पर दोनों का मिक्सअप कर दिया, यानी कि यहाँ पर ऐसा नहीं करा है मैंने कि फ़र्स्ट Shift का पहला बता दिया फिर सेकंड Shift का, सभी का मिक्सअप कर दिया है। तो यहाँ पर आपको पता चलने वाला है कि आज जो 10 मार्च में फर्स्ट और सेकंड Shift में पेपर हुआ था उनमें किस प्रकार के प्रश्न और किस प्रकार के टॉपिक पूछे गए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। यहाँ पर हम उत्तर के साथ आपको बताएंगे, जो प्रश्न पूरे पूरे मिले हैं उनका उत्तर भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। तो यहाँ पर एक नंबर आपको हमेशा हम बताते हैं nine three two nine zero six double two eight five. इस नंबर को आप तुरंत सेव कर लीजिएगा, व्हाट्सअप नंबर है। जैसे ही आपका पेपर हो, एग्जाम हॉल से बाहर निकले, आपको टॉपिक और जो प्रश्न आपको याद है उनको हमारे साथ शेयर करना है, ताकि आने वाले जो विद्यार्थी उनका थोड़ा आप भला कर सके, आपके द्वारा उनकी थोड़ी सी हेल्प हो जाए। यदि आपको ऐसा लगता है तो ही आप करिएगा, नंबर सेव जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज बताया जाएगा, सॉरी सब्जेक्ट वाइज बताया जाएगा, जैसे जैसे सब्जेक्ट आएगा उनके बारे में आपको बताया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन है, तो पर्यावरण अध्ययन में क्या पूछा गया था, ओजोन दिवस के बारे में कि ओजोन दिवस कब मनाया जाता है। तो जो ओजोन दिवस है ये कब मनाया गया था पहली बार, तो ये 16 सितंबर 1995 को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया था। यदि पूछा जाता है कि पहली बार कब मनाया गया था, तो सोलह सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया था। और यहाँ पर ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो ये सोलह सितंबर को मनाया जाता है। दूसरा प्रश्न देखिए, आईपीएल से आईपीएल से डेली प्रश्न पूछा जा रहा था, आज आईएसएल से प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पर जो मैंने इंडियन सुपर लीग लिखा हुआ है ये यहाँ वहाँ पर नहीं आया था, डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछा गया था कि आईएसएल खेल 2021 के विजेता कौन है। यहाँ पर देखिए आईएसएल, यदि आपको पता होगा कि ये इंडियन सुपर लीग होता है, फुटबॉल इसमें खेला जाता है। तो इस खेल दो इस जो खेल हुआ था 2021 में, इसके विजेता के बारे में पूछा गया था। तो इसके विजेता कौन होंगे आईएसएल 2021 के, तो मुंबई सिटी ने पहली बार जीता था यह खिताब। और इसकी स्थापना, यदि कल के पेपर में स्थापना पूछी जाए कि आईएसएल की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 21 अक्टूबर 2013 को। तो आईएसएल आज नया प्रश्न देखने को मिला। तो आप खेल से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं और ये करंट से ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं, तो आपको करंट अच्छे से याद करके जाना है। चलिए, जैसा कि अंतरिक्ष से दो तीन प्रश्न डेली पूछे जा रहे हैं, तो पूछा गया था कि मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 12 अप्रैल को मनाया जाता है मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो 12 अप्रैल आपका राइट आंसर होगा।
आईपीएल से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए आईपीएल मैच में अब तक सबसे लंबा छक्का किसने मारा है, वहाँ पर क्रिस गेल और युवराज दोनों विकल्प में भी थे, लेकिन दोनों ही आपके राइट आंसर नहीं होंगे। ज़्यादातर बच्चों ने क्रिस गेल लगाया होगा या फिर युवराज लगा लगाया होगा, लेकिन दोनों ही वहाँ पर जो विकल्प थे वो गलत थे, क्योंकि आईपीएल मैच में अब तक का जो सबसे लंबा छक्का मारा है वो साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर खिलाड़ी एलबी मोरकेल ने मारा है। किसने मारा है? मोरकेल ने। तो एलबी मोरकेल आपका राइट आंसर होगा। और ये आईपीएल के पहले ही सीजन 2008 में चेन्नई सुपर किंग की पांच टीम में खेलते हुए इस खिलाड़ी ने 125 मीटर लंबा छक्का जड़ दिया था। कितना मीटर? 125 मीटर लंबा छक्का जड़ दिया था। युवराज ने 119 मीटर लंबा छक्का मारा है और क्रिस गेल ने भी 119 या फिर 120 मीटर छक्का जड़ा है, लेकिन 125 मीटर लंबा छक्का किसके द्वारा जड़ा गया है? तो ये एलबी मोर्केल के द्वारा दिया गया है, जो कि साउथ अफ्रीका के रहने वाले हैं और ये एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। कैंसर किस विटामिन की कमी से हो सकता है? तो ये विटामिन बी सेवनटीन की कमी से हो सकता है कैंसर। तो कैंसर के बारे में आज पूछा गया था, यानी कि यहाँ पर ओजोन क्षेत्र, डेली ओजोन से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है, तो ओजोन क्षेत्र किस माह में विकसित होता है? यहाँ पर थो, थोड़ा सा जो प्रश्न है वो मुझे समझ में नहीं आया है। यहाँ पर किस माह में विकसित होता है, इस प्रकार का मुझे नहीं लगता है कि प्रश्न होगा। यदि आपका आज एग्जाम था तो आप बताइएगा ओजोन क्षेत्र से कौन सा प्रश्न पूछा गया था। चलिए, अमेरिका ने अपना प्रथम सैटेलाइट उपग्रह कब लॉन्च किया था? आप ये नहीं सोचे, यदि आप सेकंड शिफ्ट में आपका पेपर है और वीडियो देख रहे हैं तो आप कमेंट्स के माध्यम से ये नहीं कहिएगा कि सर ये प्रश्न तो पूछे नहीं गए थे। ये फ़र्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों का एनालिसिस है, यानी कि मैंने यहाँ पर मिक्सअप कर दिया गया है। यदि आपको लगता है कि मुझे और भी प्रश्न पता है तो वो प्रश्न आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। और मैं सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप एक बार जो इनबॉक्स है या फिर कमेंट्स बॉक्स है उसको चेक कर लीजिएगा, ताकि कोई बच्चा और भी प्रश्न बता रहा हो तो उनको आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, उनको भी पढ़ लीजिएगा। अमेरिका ने अपना प्रथम सैटेलाइट जो उपग्रह है ये कब लॉन्च किया था? सॉरी, कौन सा लॉन्च किया था? यहाँ पर ऐसा प्रश्न आया था, कौन सा लॉन्च किया था? तो एस प्लोरर फर्स्ट है जो अमेरिका ने अपना प्रथम सैटेलाइट लॉन्च किया था। इसका नाम पूछा गया था तो वो एक्सप्लोरर फर्स्ट है। भारत ने मानव रहित सैटेलाइट लॉन्च कब किया था? भारत ने मानव रहित जो सैटेलाइट लॉन्च है ये 2008 में किया था। 2008 में आज ही के दिन यहाँ पर 2008 में भारत ने मानव रहित अंतरिक्ष यान चंद्रयान प्रथम भेजा था। इसे श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था। भारतीय अंतरिक्ष यान प्रक्षेपण कार्यक्रम में यह सत्ताईसवां उप, उपक्रम था। तो यहाँ पर लॉन्च पूछा गया था कब किया गया है, तो यह 2008 में किया गया था। देखिए यहाँ पर मृदा से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, मृदा मिट्टी से तीन से चार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो कल इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, अपलोड कर दूंगा, आपको काफ़ी हेल्प होगी उससे। नीलगिरी के वनों से संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था। हड़प्पा सभ्यता से डेली प्रश्न पूछा जा रहा, कल भी पूछा गया था, आज भी प्रश्न पूछा गया है। अंतरिक्ष विज्ञान से जैसे कि मैंने आपको बता दिया, अवतल लेंस से देखिए फ़र्स्ट शिफ्ट में अवतल लेंस से प्रश्न पूछा गया था, परावर्तन से पूछा गया था, खेल से जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो करंट अफेयर से पूछे जा रहे हैं, 19, 20, 21 से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जा रहे हैं। पक्षी से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, अब कौन सा था इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। यदि आपका फर्स्ट और सेकंड Shift में यदि पक्षी से संबंधित प्रश्न पूछा गया तो आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है। वायुमंडल से प्रश्न पूछे गए थे, स्टेडियम से आज एक प्रश्न पूछा गया था फर्स्ट Shift में। बात करें अंतरिक्ष से संबंधित, जैसा कि मैंने बताया ये फर्स्ट और सेकंड Shift का दोनों मिक्सअप हो गया, इसलिए दो बार अंतरिक्ष मैंने लिख दिया है यहाँ पर गलती से। तो अंतरिक्ष से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं 2 से 3, ओजोन परत से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, प्रदूषण से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कृषि से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, खेल से जैसा कि मैंने आपको बताया करंट अफेयर से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जा रहे हैं। बात करते हैं अब हम हिंदी की। तो हिंदी में देखिए गद्यांश और कविता पूछी जाती है, जो 6 और 9 का रेशियो होता है, यानी कि टोटल आपके 15 अंक का जो गद्यांश और कविता से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें कौन कौन से प्रश्न पूछे गए, देखिए सदैव में कौन सी संधि, ये सेकंड Shift में पूछा गया था कि जो सदैव है इसमें कौन सी संधि है, तो इसमें सदैव में कौन सी संधि होगी, वृद्धि संधि होगी। और फर्स्ट Shift में प्रकाश का विलोम शब्द पूछा गया था, प्रकाश का विलोम शब्द क्या होता है, अंधकार होता है। देखिए यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया था कि वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है। अब यहाँ पर सदैव मेरे इच्छा से मैंने सदैव लिखा हुआ है, यहाँ पर चार विकल्प मुझे नहीं पता है कि वृद्धि स्वर संधि के उदाहरण में कौन से चार विकल्प थे और उसमें कौन सा सही था, तो इसकी मुझे जानकारी नहीं है। यदि आपको पता है चार विकल्प, यदि आपका सेकंड Shift में पेपर था तो आप यहाँ पर बता सकते हैं। ये मैंने अपनी मर्जी से लिखा है कि जो वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण होगा वो सदैव होगा। माता पिता में कौन सा समास है, देखिए माता पिता में समास पूछा गया था तो कौन सा समास होगा, द्वंद्व समास होगा। अलंकार डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसा कि विलोम शब्द मैंने आपको बताया। पर्यायवाची शब्द डेली पूछा जा रहा, पर्यायवाची कौन सा पूछा गया था इसका मुझे आ, पता नहीं है। प्रत्यय से डेली प्रश्न पूछे जा रही है, गद्यांश और पद्यांश में ही पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी यानी कि पंद्रह प्रश्न आपके गद्यांश और पद्यांश से पूछे जाएंगे और पंद्रह प्रश्न आपके पेडागोजी से पूछे जा रहे हैं। कौशल से संबंधित प्रश्न, उपसर्ग से आज प्रश्न पूछा गया था सेकंड Shift में। बात करें हम यहाँ पर बाल विकास की, तो बाल विकास में हमें प्रश्न तो देखने को नहीं मिले हैं, लेकिन यहाँ पर टॉपिक में हम टॉपिक आपको बता देते हैं। मुक्त मुक्तांत वाले जो प्रश्न होते हैं उनसे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं कि शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इस पर एक वीडियो मैंने प्रॉपरली बनाई हुई है, तीनों के वन बाय वन करके वीडियो अपलोड की है। यदि आपने नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी एग्ज़ाम में। जीन पियाजे से, स्किनर से, इन दोनों से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आज कोह्लबर्ग, वाइगोत्स्की इनसे प्रश्न नहीं पूछे गए हैं, जीन पियाजे, स्किनर से पूछे गए हैं। बुद्धि से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, बहुआयामी बुद्धि से संबंधित आज प्रश्न देखने को मिले। उपचारात्मक शिक्षण से संबंधित प्रश्न आज मिले, रचनात्मक से संबंधित प्रश्न आज बाल विकास में देखने को मिले और शिक्षण विधि से संबंधित प्रश्न भी आज मिले। जो हम बात करें प्रश्नों की, जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और प्रगतिशील शिक्षा से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे।
वंशानुक्रम से संबंधित प्रश्न, व्यवहार से संबंधित प्रश्न, सिद्धांत से संबंधित प्रश्न, अधिगम से संबंधित प्रश्न और लिंग भेद से संबंधित प्रश्न, ये सभी बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में पूछे गए प्रश्न हैं। बात करें गणित की तो एक दो प्रश्न मिले हैं जो यहाँ पर प्रश्न दिया गया है। फ़र्स्ट Shift में पूछा गया था कि निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे को आपको शब्दों में लिखना था, तो शब्दों में हर कोई जानता है कि निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे को किस प्रकार शब्दों में लिखा जाता है। रोमन में पूछा गया था कि 24 को रोमन पद्धति में कैसे लिखते हैं, तो 24 को किस प्रकार लिखते हैं, 10 को हम कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, फिर एक 10 को लिख दे 20 हो गया, और 4 को हम कैसे लिखते हैं, इस प्रकार से लिखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये कितना बन गया, 24 बन गया। 24 को रोमन संख्या में हम इस प्रकार लिखते हैं। दो संख्या का योग में से दो संख्याओं के योग को घटाना था, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। संख्या पद्धति यानी कि जो प्रश्न मैंने अभी बताया, संख्या पद्धति से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, औसत से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है, अनुपात से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आयु से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, भिन्न से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, सरलीकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जोड़ घटाव से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, दशमलव पर आधारित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, वर्ग का क्षेत्रफल से संबंधित प्रश्न डेली पूछे जा रहे हैं। इंग्लिश की हम बात करें तो इंग्लिश में पैसेज पूछा जाता है जिसमें पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें noun, pronoun, conjunction, preposition, adverb, objective, synonym, antonyms, tense भी आज पूछे गए थे, और पेडागोजी आपकी पंद्रह नंबर की यहाँ पर पूछी जाती है। यानी फिफ्टी फिफ्टी नंबर के जो प्रश्न हैं, पंद्रह नंबर के आपके गद्यांश और पद्यांश पैसेज से प्रश्न पूछे जाते हैं और पंद्रह नंबर की पेडागोजी आपको इंग्लिश में भी पूछी जाती है। तो ये पचहत्तर प्रश्न आपको मैंने जल्दी जल्दी बता दिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, किस टॉपिक से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैथ्स और हिंदी को छोड़कर बाकी के टॉपिक जो बाकी के विषय हैं उनको काफ़ी हार्ड बताया जा रहा है कि हिंदी और मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट था जो हर कोई हल कर पा रहा था, लेकिन बाकी के जो सब्जेक्ट हैं उसमें काफ़ी मेहनत लग रही थी। यानी कि जिसको आ, कहने का मतलब है कि जिसने बहुत पढ़ा है वो भी वहाँ पर आ, समझ नहीं पा रहा था कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो आपको और अच्छे से तैयारी कर लेना है यदि आपका एग्जाम अभी बचा है तो। तो यही मेरे को बताना था कि आज के एग्जाम में जो प्रश्न पूछे गए हैं, किस प्रकार के टॉपिक पूछे गए हैं। तो आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। जल्द ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।